ओके स्टुडेंट्स कल अमने कहा तक पड़ाता गथेट इस हाव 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 आधेज एंड नाइट फॉर्म आणा कैसे नाइट और देज होते हैं ठीक है ओके वेट असिकेंड कैसे होते हैं वो अपन स्टुडेंट सी पूछते हैं ना चलो कौन बताएगा खुशाल अन्म्यूट करो जजी स्टुडेंट वो इजारी आपको लिए यस सर्थ बताव बेटा डेव नाइट कैसे बनते हैं सर्थ डेव नाइट कैसे बनते हैं कि अर्थ रेती वो अपने प्लेस पर ही जो गूंती है राउंड करती है रोटेट करती है जिस तरफ सन की जो रोशनी हाफ पार्ट पर गिरती है उस उस साइड में डे होते हैं और जिस साइड लेट वान नाइट होती है अब हम पढ़ते हैं और यह तो पढ़िया था कि यह नाइट कैसे होते हैं अब हम पढ़ते हैं कि सीजन में कैंसे चेंजिस आते हैं सीजन मतलब कर्या हमले जो अपने होता ना डिंटर सीजन और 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 कैंसे होते हैं winter, rainy, summer और एकुर होता है autumn season यह चार season होते हैं ठीके the earth completes one revolution around the sun in about one year ठीके earth एक revolution complete करता है यहाँ पर revolution की बात हो रही है rotation की बात नहीं हो रही है rotation मतलब अपनी ही place पर गुमना और revolution मतलब sun के आगे बीचे गुमना ठीके तो जब अर्थ sun का एक पूरा round complete करता है उसको इसमें कितना time लगता है वन यर ठीके वन यर अब वन यर में कितने days होते हैं मतलब वन रेवोलिशन वह कंप्लेट करता है 365 days टीके 365 days तो पूरे लगते हैं बट जो 66 days लेता है उसका एक आदा पार्ट लगता है आदा भी नहीं वन फॉर्ट पार्ट मतलब 25 परसेंट एक दिन का 25 परसेंट वह एक्स्टा लेता है ठीके तब अपना किसे होगा एक एक में कितने हो गए 25 परसेंट यूज कर लिया फिर अगले अगले यर में 25 परसेंट फिर से यूज कर लिया तो कितने हो गये 25-25 50 परसेंट वह गया किके फिर नेक्स यर में 25 यूज करा तो कितने हो गए 75 और फिर हो गया तो 100 मतलब जब 4 यर्स हो जाते हैं तब वो कितने डेस यूज करता है 366 डेस कब होते हैं लीप येर में अना होते हैं येस डाउट किसको डाउट एक हो रहा हो कि अब आपको क्या कंट्विशन है अब आपने आप जो पढ़ा रहे हैं और अलग आ रहे हैं अब बेटा तो आपके बुक की पुरानी है ना बुक आपकी ओल्ड एक है उसमें तो चेंज हुआ है इसले तो काता आपको निंग लानी है चलो अब जितना आ रहा है तो सब्सक्राइब लेता है 365 लेता है और जो एक और दिन लेता है उसका 25 परसेंट वो यूज करता है तो 25 पेले यर में 25 सेकेंड यर में 25 थर्ड यर में 25 फॉर्थ यर में ऐसे करके वो पूरा दिन कंप्रेट कर लेता है इसलिए फॉर यर्स में क्या आ जाते है वो 366 डेज हो जाते है अब हम पढ़ते हैं अब हम पढ़ते हैं अब हम पढ़ते हैं वो एक रिवोलिशन वन यर में कंप्रेट करता है आर्थ का जो रिवोलिशन होता है और एक्सिस जो यह एसी जुकी भी है उसकी वज़े से क्या होता है अर्थ में सीजन चेंजेश आते हैं विकोज ऑफ देट ऑफ देट अर्थ एक्सिस अर्थ एक्सियर और नीचे वाला सदन हेमिस्फियर एकल बताया था मैंने आपको तो अर्थ की जो एक्सिस क्या है थोड़ी दिल्ट है मतलब थोड़ी सी जुकी भी है तो संद्रेश कहां पर किरती है या तो नॉर्दन हमिस्फियर में या फिर सदन हमिस्फियर में और आइधर आइधर मतलब या तो दोनों में से एक अब जो संद्रेश जो डायेट इस पर गिर रही है तो उस पार्ट में क्या होगा उस पार्ट में समर सीजन होगा और उसके अपोजिट पार्ट में क्या होगा विंटर सीजन अना कि समद्वें आपको किसे अब जैसे मैं बताता हूं वेट शेकेंड डो करके बताता हूं मैं आपको कि यह सन है यह अर्थ यह किया कर रहा है सन के आसपास क्या कर रहा है मूँ कर रहा है कि सन की रेस क्या हो रही है revolution की वज़जे से वह क्या हो रही है जोuğ अब इसन यहां पर क्या ओ रहा है यह जो अर्थ है आज पर वाले पाइगी उपर वाले पार्ट में क्या होगी summer season क्यों क्यों क्योंकि यहां पर Sun की रि mesma MATT Week और फिर यहां करेंगे धीरे-धीरे उपर जाएगा अब समरparents कहा पर आ रही है नीचे वास्सavic को पर एर्थ रिवोलुशन करता है उसकी वज़े से संवेस कभी नॉर्दन हमिस्फिर में जाती है कभी सदन हमें कि कि एस दर अर्थ बूस अरॉड अरॉड दसन आफ्टर अबाउड शिक्स मांथ दपार्ट एट हैड समर विल नाव हैव विंटर एंड पार्ट एट हैड सब्सोन को आको बताए कि six month में वो अपनी ब्लेश चींज कर लेगा और यहां से यहां आ जाएगा यहां से यहां पर यह से करके बाव कम्प्लीट करता है ना वहां पर नकिते रिश माःडव आ है वहां पर क्या होगा महापर महापर क्या होगा महापर summer season होगा और जहां पर sun rays नहीं आ रही है महापर क्या होगा winter season okay for example when we have summer in India which is in the northern अब आद एक ग्जामपल दे रखाएं तो यहां पर जैसे फूर एक्जामपल में क्या है और बां पर क्या है विंटर अब क्या समझ में भाल अ पूरे अड़ पर इस तोन आसकती जैसी का रहा रीषर करता है कि सबसे वहले तो ऊपर एक्जामपल इस पोजिशन में हैं संकी रेस कहां पर आयगे इस प्लेस पर यह यहां पर दिख रहा है आपको इस प्लेस पर तो संकी जो रेसे वुखा जाएगी उपर उपर सिर्फ तो यहां पर क्या होगा समर सीजन और नीचे कहां पर होगा विंटर से यह इसका पूरा लोचिक है कि अपार्ट फॉंद समर एंड विंटर सीजन वी हैव तू मोर सीजन कॉल ऑटम एंड स्प्रिंग दो और सीजन होते हैं एए विंटर ओर समर सीजन के अलावा। क्शा से ऊटर्ण और स्प्रिंग दो सीजन ओर होते हैं बद्ध है autonom कंआ फन्मर naval एन मीफोर विंटर कव कहीप समर के बाद समर सेसन चोंता है उसके बार और विंटर के पहले किसमेर और विंटर के पैविक इसमें बिज्द बी आ जाता है वाइल स्पृ्ट्रिंग कोब्हस आफ्टर विंटर एन विफॉर समर और विंटर के भीच में सीजन रहता है वह कुछ सा इन सीजन में ना की ज्यादा ठर्ण लगती है ना ज्यादा गर्मी लगती है अब जब विंटर जाये गा उसके बाद वाला जो शीजन देता है वो आपको भी अच्छा लगता है जब आप एक्जाम एक्जाम देखें कंप्लीट फ्री हो जाते हो और वो मौसम मतलब वो जो सीजन वो भी अच्छा लगने लगता है आपके यह अंडर लाइन कर लो आप प्लीजेंट मतलब अच्छा आप इस चैप्टर में रोटिशन पड़ा रेविशन पड़ा अब यह पढ़ते हम लेट से टूगेधर एक यह वर्स से कुछ आपको रीट करने हैं अन्हाँ मैं भी रीट करूंगा आपको answer देना है let's say together first planet में बोल रहा हूं और आपको repeat करना है एक चलू ठीकिए first planets P L A N E T S planets, repeat Shub repeat Dewar P L A N E T S planets P L A N E T S Dwarf Planets D W A R F D W A R F D W A R F D W A R F Dwarf Planets Dwarf Planets Dwarf Planets Dwarf Planets Dwarf Planets Dwarf Planets S A T E Dwarf Planets Dwarf Planets Dwarf Planets Ore WI DE d Dwarf Planets Cody Audience contrary complete next axis a x i s axis a x i s axis repeat ok next equator eq u a t o r eq u a t o r iq u a t right has to get the group item , IMG ah cos no विटा रिप्रिक नी करना है विए एकां करना पोल ना विए I wanna see some updates I wanna see some updates I wanna see some updates complete ओके ना राइट homework two times इसको आपको टू टाइम्स complete करना है homework को आपको आपको homework है यह आपको टू टाइम्स complete करना है कि लर्न करके राइट करना है और टू टाइम्स कि जैसे अभी लर्न करना वेसी लर्न करना है जैसे हर बार करते हो आप वेसी आपको कम्प्लीट करना है कि ओके ना है जा बोकिदी कंप्लीट कर लेते हैं जोग तो इसंट प्लैनेट भी सेटिलाइट सीस्टार डी अवाफ प्लानेट इन में से क्या है sun answer is star answer right करो star अलब टिक कर लो आप second the nearest planet to the sun is sun के सबसे पास planet कोन सा है Venus Mercury Neptune or Mars right answer Mercury complete third the biggest planet in the solar system solar system में सबसे बड़ा प्लैनेट कुन सा है Mars Jupiter Saturn Saturn या पिर प्लूटो अंसर जुपिटर क्या होगा अश्यू अश्यू श्यार अमाले ओल भूग है यह कोश्चन नहीं आ रहे है उसमें श्यार आ रहे है तो करो न तो श्यार करे भी है अच्यार करे भी है देखलो आंसर कर लो गलत नहीं अगर गलत हो तो आप रफ करके राइट कर लो थर्ड कम्प्लीट फूर्थ देखलो प्लैनेट डेट था रॉमिनेंट रिंग सिस्टम अरॉंड एक उनसा प्लैनेट जिसके आज स्पास रिंग सोती है मार्स, जुपिटर, सैटन या फिर यूरेनस आंसर इस सी, सैटन झाल इन में से क्या एक सैटलाइट है सन, मर्कुरी, मून या फिर प्लूतो आंसर इस मून, सी झालाइट, सैटनी, सैटनी, से क्या था ऑ्लोतो, सौरी साटनीごक्या Poli, सौरी क्याी, साटनी, आंसर था अंसर द्धी Game, Q मून अर्थ की आर्टिविशल सेटिलाइट है क्या, answer is false, हो क्योंकि वो नेचुरल सेटिलाइट है, third, Uranus is the farthest planet from the sun, Uranus संसे सबसे दूर वाला प्लानेट है, answer is false, सबसे दूर क्या है, नेप्चुन, Neptune is a dark planet answer is false Neptune तो एक normal planet है और डाफ planet कुल सा है Pluto प्लूटो प्रिफ्थ सैटन इस दे सेकेंड लाज़ेस प्लानेट अब दे सोलर सिस्टम सैटन सबसे लब सेकेंड लार्जेस थे मतलब सेकेंड नमबर पहे सबसे बड़े प्लैनेट में सेकेंड नमबर रिंट में सेकेंड नमबर रिस यस तू फ़र्स पूं से है जुपिटर और सेकेंड सेटर कर दो प्लुटो इस नौ कंचिडरे तो बी अच में बाशने जा प्लुटो अब कॉंसा प्लाइंट गा जाधा उसको प्लैनेट या फिर द्वाफ प्लैनेट आंसर इस द्वाफ प्लैनेट सेकेंड तपिक्स ऑन दे सर्फेस अफ दा मून आर कॉल्ड मून की सर्फेस पे जो खटे होते हैं उन्हें क्या कहते हैं क्रेटर्स या फिर बेली आंसर इस क्रेटर्स अगल अफ दे टेल्ट अफ अर्थ एक्सिस इस आज की जो एक्सिस है वो कितने इंगल पे टेलिट हैं मतलब कितने इंगल पे जुकी लिए हैं वो आंसर इस 23.5 देल्ट 23.5 देल्ट 23.5 देल्ट पूर्थ अर्थ कम्प्लीट वन रोटेशन इंड डेश अर्थ एक रोटेशन कितने टेल्ट कितने टाइम पे कम्प्लीट करता है अब एक दिन में या फिर एक आर में अब एक गंटे में अर्सर इस एक टेल्ट जैस क्या हो गया हुआ अब क्या हो गया हुआ यह कुछ भी नहीं हुआ इस टेक्स अबाउट डेश मांथ तो चेंज दश सीजन फ्रॉम समर तो विंटर कितना टाइम लगता है समर से विंटर होने में किसी भी एक जगा का सिक्स या फिर थ्री आंसर इस चेक्स ठीक्ए कम्प्लीट कर दिया दिवाब क्या हुआ सर कम्प्लीट कर दिया दिवाब सर अमाई बुग में तो यह कब का कम्प्लीट है चेक कर दिया सब सही है पटेक्स जिए आज किने गरेगे तर सही है अई आपको ग्लास में देंगगत जल्दी से कम्प्लीट करो सबका कम्प्लीट हो गया है जितने सुरेंट कर रहे थे सबका कम्प्लीट हो गया है जल्दी से कम्प्लीट करो म्रगांक पांच जितना भी करवाय है वो सब कंप्लीट हो गया है टू फोल्स फिल इन दे ब्लैंक्स जितना भी करवाय है जितना भी करवाय है जितना भी करवाय है अनुष्का पिटा अगर हार्ट वर्ट सुंगे तो आपको बता देंगे हार्ट वर्ट आपको लिखने की नी लिखने वो आपको बता देंगे आपने नोट्स के लिखने के लिखने जितने चप्न हो गए हैं एक करते जाओ जितने आपने एक्स्प्रेंग किये और हमारे कम्प्लीट हो गए बुक में उत्ती करने हैं तो ज्यादा नहीं करा है वो करना नहीं है कि कम्प्लीट ना एक लास्ट गुटी बच गी है वन वर्ड दे स्मॉलेस प्लैनेट इन दे स्वालर सिस्टम सबसे छोटा प्लैनेट कुन सा है स्वालर सिस्टम में आंसर इस मर्क्यूरी सबसे छोटा प्लैनेट मर्क्यूरी सेकेंड दे प्लैनेट ओन विच लाइफ एक्जिस्ट कौन से प्लैनेट में life exist करती है मतलब जहां पर life है जहां पर लोग रेते हैं कौन से प्लैनेट पे answer is earth third the natural satellite of the earth the natural satellite of the earth answer is moon answer is moon fourth the first artificial satellite sent into space by India India से बेज़ी हुई सबसे बेली artificial satellite कौन सी है आरेव बड़ answer is आरेव बड़ fifth an imaginary line that divides the earth into two equal halves कौन सी लाइन earth को दो पार्ट में divide करती है imaginary line imaginary line मतलब जो real में नहीं है बट हम सिर्फ क्या कर रहे हैं उसको imagine कर रहे सोच रहे है तो उस लाइन को क्या कहते हैं equator तो पर्णा यॉच्टर इक्वेटर वां प्लेकरों प्लेकरों हाँ मेटा आप भी बिना उसके कर लो हाडवर्स के अन्हाँ अभी बिना हाडवर्स के कर लो आप कोफी कम्प्लीट कर लो यह कम्प्लीट हो गया सबका अलव यू सब्सक्राइब आपका कम्प्लीट होगा है सेंट में थम्सब् अब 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 झाल झाल और निएक अपकी के लेट सर्ट तोगेदर वो कंप्लीट करना है लानेड़ाइड गाफ कॉपि में और ये कंप्लीट करना है यह बूर ते कि लानेड़ाइड पूरेट ति ते कि नेक्स्ट वीक से अपन सोशल साइन्स पढ़ेंगे यहां तक आप कॉपी भी कंप्लीट करके रखो कि कि यह होमवर्क आज करेगा ओके आरेंडिंग क्लास